जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SHARMA FANTASY GROUP में। इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे the hundred women के आज के फर्स्ट मैच के बारे में। दोस्तों इससे पहले the hundred means का अभी मैच चल ही रहा है और साथ ही साथ दोस्तों the hundred women का भी टूर्नामेंट स्टार्ट हो गया है। आज दोस्तों इसका फर्स्ट मैच है और दोस्तों ये मैच ओवल इनविंसिबल वुमेन और नॉर्दर्न सुपर चार्जर वुमेन के बीच खेला जाएगा। बता दो दोस्तों रात के ग्यारह बजे से यह मैच स्टार्ट होगा और दोस्तों ओवल के ग्राउंड में यह फर्स्ट मैच खेला जाएगा। तो दोस्तों आपके पास बेहतरीन मौका है दोस्तों इस मैच में स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग विन करने का। और इसका रीजन क्या है दोस्तों, क्योंकि देखो यह फर्स्ट मैच है और बहुत ही कम लोगों को मालूम होगा सभी प्लेयर्स के बारे में और सभी प्लेयर का स्टैट्स भी उनको बहुत कम लोगों को मिल पाएगा। और साथ ही साथ दोस्तों बता दूं जैसे जैसे टूर्नामेंट आगे बढ़ेगा दोस्तों सभी लोगों को मालूम चल जाएगा सभी प्लेयर्स के बारे में, क्योंकि यह फर्स्ट मैच है दोस्तों तो आपके पास बेहतरीन चांस है। क्योंकि इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको टोटल प्लेइंग इलेवन बताऊंगा, साथ ही साथ दोस्तों दोनों टीमों का प्लेयर का स्टैट्स मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, दोनों प्लेयर का पिछले साल कैसा परफॉर्मेंस रहा है दोस्तों वो भी चीज़ हम लोग डिस्कस करेंगे। और साथ ही साथ दोस्तों इस मैच में आप कॉम्बिनेशन कैसे बना सकते हो दोस्तों वो भी मैं आपको लाइव बना के दिखाऊंगा। और दोस्तों मैं बता दूं मैं टोटल इस मैच में सोलह ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन लगाने वाला हूं। चार दोस्तों मैं आपके साथ शेयर करूंगा और जो भी दोस्तों मैं एक्स्ट्रा ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन बनाऊंगा दोस्तों वो मैं आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर करूंगा। तो दोस्तों यदि आप नए हो और फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो तो दोस्तों आप टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल का लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा। क्योंकि देखो इस वीडियो में जो मैं आपके साथ चार कॉम्बिनेशन शेयर करूंगा दोस्तों इस कॉम्बिनेशन में कोई भी चेंजेज हो जाता है, क्योंकि चेंजेज होना दोस्तों हंड्रेड परसेंट तय है। फर्स्ट मैच है दोस्तों, किसी के पास परफेक्ट प्लेइंग इलेवन नहीं हो सकता है, तो कोई भी चेंजेज होगा तो दोस्तों आपको कोई भी टेंशन नहीं लेना है। बस आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे दोस्तों मैं जो भी आपको फाइनल प्लेइंग इलेवन साथ ही साथ मैं combination small league grand league का प्रोवाइड करूंगा दोस्तों, वही कॉम्बिनेशन के साथ आपको कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है। तो ये बात का ध्यान रखना और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना। और साथ ही साथ दोस्तों बता दूं यदि आप नए हो और फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो तो दोस्तों आप यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और दोस्तों सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा देना, जिससे मेरे दोस्तों वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों ये तो फर्स्ट मैच है, इसके बाद मैं पूरा कोशिश करूंगा जितना भी वुमेन का मैच है the hundred सभी कवर करने का। और साथ ही साथ दोस्तों बता दूं प्रत्येक वीडियो में मैं आपको दो सौ रुपया का गिव अवे प्रोवाइड करता हूं। और दोस्तों ये गिव अवे जीतने के लिए आपको किसी भी सवाल का जवाब नहीं देना है, कोई भी एंट्री फी नहीं देना है। बस दोस्तों आपको एक लाइक करना और एक कमेंट करना है। यदि दोस्तों आपका लाइक और कमेंट नंबर वन पे आता है तो दोस्तों आपको फ्री में दो सौ रुपया SHARMA FANTASY GROUP के द्वारा आपको दिया जाएगा। और दोस्तों ये दो सौ रुपया जीतने का सिंपल सा ट्रिक है, आप नोटिफिकेशन का घंटी बजा देना, जिससे मेरा कभी भी वीडियो मैं अपलोड करूंगा आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा और दोस्तों आप जल्द से जल्द फर्स्ट लाइक और फर्स्ट कमेंट करके दो सौ रुपया विन कर सकते हो। तो दोस्तों पीछे मत हटना, क्योंकि ये मैं आपको फ्री में प्रोवाइड कर रहा हूँ। कहीं भी आप फैंटेसी में लॉस किए हो तो दोस्तों आप यहाँ से अर्न कर सकते हो और फिर से फैंटेसी खेल के विन और फिर से दोस्तों फैंटेसी खेल के और दोस्तों अपना पैसा को इंक्रीज कर सकते हो। चलिए दोस्तों अब हम लोग अपने मैच डिटेल पे फोकस करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इस वेन्यू पे जो लास्ट चार मैच हुआ है वो मैं डिस्कस कर देता हूँ। तीन मैच दोस्तों मैं वुमेन का डिस्कस करूंगा और एक मैच दोस्तों इस साल जो अभी मेंस का the hundred में हुआ है वो मैं डिस्कस करूंगा। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले फर्स्ट मैच में। दोस्तों फर्स्ट मैच में टोटल सत्रह विकेट गिरे और सत्रह विकेट में दोस्तों आप देखो तो पेसर को फर्स्ट इनिंग में चार विकेट मिले और सेकेंड इनिंग में नौ विकेट मिले। वहीं दोस्तों स्पिनर को फर्स्ट इनिंग में एक विकेट और सेकेंड इनिंग में एक विकेट। फर्स्ट मैच में दोस्तों स्पिनर टोटली फ्लॉप रहे। और एक और चीज़ आप ध्यान दोगे तो दोस्तों आपको दिखेगा फर्स्ट इनिंग में एक सौ चौदह रन स्कोर लगे और सेकेंड इनिंग में दोस्तों टीम ऑल आउट हो गई, दस विकेट टोटल गिर गया था। वहीं दोस्तों आप सेकेंड मैच में देखो तो सेम स्टोरी आपको फिर से रिपीट होगा। सेकेंड इनिंग में दोस्तों टीम का नौ विकेट गिरता है और फर्स्ट इनिंग में दोस्तों टीम का छः विकेट गिरता है। वहीं दोस्तों इस मैच में देखो तो पेसर को फर्स्ट इनिंग में दो विकेट मिला और सेकेंड इनिंग में एक विकेट, लेकिन दोस्तों स्पिनर को यहाँ पे सेकेंड इनिंग में सात विकेट मिलते हैं। तो ये ग्राउंड दोस्तों ऐसा नहीं है कि सिर्फ फास्ट बॉलर को यहाँ विकेट मिलता है। और हमेशा एक बात का ख्याल रखना, जब भी दोस्तों वुमेन का मैच होता है स्पिनर को दोस्तों विकेट मिलना हंड्रेड परसेंट तय है, चाहे दोस्तों ग्राउंड कितना भी स्विंग क्यों नहीं करता हो। तो ये बात दोस्तों ध्यान रखना, आप कोई भी वुमेन का मैच खेलते हो ना तो ये चीज़ आपको काफ़ी हेल्प करेगा। थर्ड वाले मैच में दोस्तों आप ध्यान से देखोगे तो इस मैच में थोड़ा सा स्कोर ज़्यादा लगता है। फर्स्ट इनिंग में एक सौ पैंतीस रन छः विकेट पे और सेकेंड इनिंग में दोस्तों एक सौ उनचालीस रन पाँच विकेट ही गिरता है। इस मैच में दोस्तों आप देखो तो पेसर को पाँच विकेट और सेकेंड इनिंग में चार विकेट और स्पिनर को दोस्तों एक एक विकेट मिले फर्स्ट इनिंग और सेकेंड इनिंग में। और इस साल दोस्तों जो मैच हुआ है इस वेन्यू पे तो दोस्तों फर्स्ट बैटिंग करते हुए एलोस ने एक सौ इकहत्तर रन स्कोर किए थे और जिसमें दोस्तों ओवल की टीम ने एक सौ अड़सठ ही कर पाई थी। इस मैच में दोस्तों आप ध्यान से देखो तो पेसर को फर्स्ट इनिंग में चार विकेट और सेकेंड इनिंग में पाँच विकेट, वहीं दोस्तों स्पिनर को फर्स्ट इनिंग में दो विकेट और सेकेंड इनिंग में दो विकेट। That mean दोस्तों विकेट मिल रहा है स्पिनर को, ये बात दोस्तों ध्यान रखना। और साथ ही साथ दोस्तों यदि आपको वेदर से रिलेटेड कोई कंफ्यूजन है तो चलो मैं वो भी आपको क्लियर कर देता हूँ। दोस्तों रात के ग्यारह बजे ये मैच होने वाला है और दोस्तों आप देखो तो ग्यारह बजे कोई भी बारिश होने का कोई चांस नहीं है। दोस्तों the Oval का दोस्तों आज का वेदर रिपोर्ट है, तो ये बात का ध्यान रखना। यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम है वेदर रिपोर्ट से रिलेटेड तो आशा करता हूँ ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं दोनों टीमों का हेड टू हेड में कैसा रिकॉर्ड रहा है। दोस्तों जो लास्ट ईयर मैच हुआ था दोनों टीमों के बीच में, उसमें आप देखो तो दोस्तों एनओएस की टीम ने मैच विन किया था टोटल चार रनों से, ज़्यादा रनों से दोस्तों मैच विन नहीं किया था। और वहीं दोस्तों आप देखो तो एनओएस की टीम ने फर्स्ट बैटिंग किया था, उस मैच में दोस्तों उल ब्रैड ने सत्ताईस रन स्कोर किए थे, जमीरा रॉड्रिक्स ने चौदह रन स्कोर किए थे, डेविंसन ने दोस्तों बयालीस रन स्कोर करके दो विकेट लिए थे और इनका दोस्तों सिलेक्शन परसेंटेज आज बहुत कम है, लोगों को मालूम ही नहीं है इनके बारे में। नीचे दोस्तों आप देखो तो स्मिथ ने एक विकेट लिए थे और लिविक ने दोस्तों एक विकेट लिए थे। दोस्तों नॉर्दर्न सुपर चार्जर की तरफ से डेन वेड ने सत्ताईस रन स्कोर किए थे और नोट आउट रह गई थी। वहीं दोस्तों आप नीचे देखो तो क्लेस्पिन ने दो विकेट लिए थे और आठ रन स्कोर किए थे। टिबियर्स ने दोस्तों दो विकेट लिए थे। फिर आपको नीचे फेरेंट दिखेगी, बहुत ही अच्छी बॉलर है दोस्तों और इनका आज के मैच में बहुत कम सिलेक्शन परसेंटेज है, मुझे देख के खराब लग रहा है। लोगों को अपने मन से ही टीम कुछ भी चुन लेते हैं यार, मनी का वैल्यू करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों मैं आप लोगों से उम्मीद करता हूँ जो भी मैं आपको प्लेयर स्टैट्स बता रहा हूँ दोस्तों, इसी पे आप लोग टीम बनाना, सिलेक्शन परसेंटेज को ध्यान में रख के टीम बनाओगे तो दोस्तों हंड्रेड परसेंट आज आपका लॉस हो जाएगा। तो ये चीज़ को प्लीज़ ध्यान में रखना। नीचे आप देखो तो ग्रिप्स ने दो विकेट लिए थे और ग्रिप्स का भी दोस्तों आप सिलेक्शन परसेंटेज देखोगे तो दो से तीन परसेंट लोगों ने अपने टीम में रखा है और काफ़ी अच्छे बॉलर है। मैं ये नहीं कहूँगा कि इनको आपको स्मॉल लीग में ट्राई करना है, बट आप कर सकते हो। अच्छी बॉलर है, देश में बॉलिंग करती है और दो ओवर दोस्तों ये पावर प्ले में बॉलिंग करती है और लास्ट ईयर का परफॉर्मेंस आप देख सकते हो। नीचे दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं आज के मैच में क्या playing 11 होगा और साथ ही साथ दोस्तों मैं प्रत्येक प्लेयर का आपको उनका रिसेंट फॉर्म भी बताऊंगा। दोस्तों सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं ओवल की तरफ से आपको ओपनिंग करते हुए सुजिया बेट दिखेगी। सुजिया बेट का दोस्तों आप रिसेंट परफॉर्मेंस देखो तो एक आपको 91 का इनिंग दिखेगा जो दोस्तों अभी ही जस्ट कॉमनवेल्थ गेम में इन्होंने खेला था और उसके बाद दोस्तों ये फ्लॉप रही थी। आप देख सकते हो कुछ खास स्कोर नहीं था, 20 रन, 34 रन, कोई मैच में जीरो रन, कोई मैच में छः रन। जो इनका बेस्ट स्कोर था जस्ट कुछ दिन पहले कॉमनवेल्थ गेम में आया। अच्छी बैट्समैन है, आप इन्हें ट्राई कर लेना हेड टू हेड में, ग्रैंड लीग मिनी जीएल में आप ड्रॉप कर सकते हो, रिस्क लेना चाहते हो। फिर नीचे आपको टीम की कैप्टन दिखेगी डेन बेन, बहुत ही शानदार खिलाड़ी है दोस्तों। इनका आप रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, दो विकेट तेईस रन स्कोर किए, पंद्रह रन, बारह रन, तीन रन, एक विकेट। बॉलिंग बैटिंग दोनों कराती है, लेकिन अपनी कुछ दिन से दोस्तों ये इंटरनेशनल मैच नहीं खेली है, लेकिन आप ट्राई कर लेना, अच्छी ऑलराउंडर है। नीचे एली क्रिस्पी बहुत ही शानदार फॉर्म में चल रही दोस्तों इस साल, लेकिन यदि दोस्तों आप कॉमनवेल्थ का परफॉर्मेंस देखो तो कुछ खास नहीं रहा है। आप देख सकते हो पाँच, तेरह, तेईस, लेकिन उससे पहले दोस्तों इन्होंने बहुत ही शानदार स्कोर किया था, पचास, चौवालीस, पच्चीस और एक विकेट। और दोस्तों बता दूं ये बॉलिंग भी कराती है, तो आप इनसे एक से दो ओवर बॉलिंग का भी उम्मीद रख सकते हो। नीचे फिर आपको दोस्तों ओपनिंग में दिखेगी विनफील्ड, दोस्तों बहुत ही शानदार खिलाड़ी है, लेकिन दोस्तों इनका रिसेंट फॉर्म मुझे उतना खास नहीं लगा है। डोमेस्टिक में भले दोस्तों ये बहुत अच्छा किया, लेकिन इंटरनेशनल इन्होंने कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किया है। तो मेरे को थोड़ा सा कन्फ्यूजन है कि आज के मैच में विनफील्ड ओपनिंग करेगी दोस्तों सुजिया वेट के साथ या डैन वेन. तो ये दो ये दोस्तों हम लोग देख लेंगे फाइनल जब playing 11 आएगा तो उस समय ये चीज़ कन्फर्म हो जाएगा। दोस्तों वेनफील्ड का बात करें तो आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में दिखेगी, तो आप इन्हें जीएल में ट्राई करना, स्मॉल लीग में ड्रॉप करके चलना। फिर दोस्तों आपको टीम की one of the best allrounder दिखेगी मारिया कैप, बहुत ही शानदार दोस्तों साउथ अफ्रीकन खिलाड़ी है, बॉलिंग बैटिंग दोनों करती है। आप इनका रिसेंट परफॉर्मेंस देख सकते हो, चौबीस रन तीन विकेट, छत्तीस रन एक विकेट। फिर नीचे आप देखो तो ग्यारह रन एक विकेट। That mean दोस्तों ये मैक्सिमम मैच में आपको बॉलिंग बैटिंग दोनों से पॉइंट देती है। और यदि आज खेलती है तो दोस्तों बता दूं ये दो over hundred percent power play में करेगी, क्योंकि पिच दोस्तों फ्रेश रहेगा और इनको स्टार्टिंग में स्विंग बहुत ही शानदार मिलता है और ये स्टार्टिंग में ही विकेट लेती है, तो ये चीज़ को ध्यान में रखना। फिर आपको नीचे विलियर्स दिखेगी, इनका दोस्तों आप हेड टू हेड मैच में देखे थे, इन्होंने दो विकेट लिया था। रिसेंट परफॉर्मेंस दोस्तों आप देख सकते हो नौ रन एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, तीन विकेट। That means अच्छी बॉलर है, आप इन्हें स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई कर सकते हो। विकेट टेकर बॉलर है मेनली दोस्तों बात करें तो। इमा जोन्स को दोस्तों आप सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग में ट्राई करना, इनका डोमेस्टिक का ये परफॉर्मेंस मैंने लिखा है उतना खास भी नहीं रहा है, आप देख सकते हो इन्हें बहुत कम मैच में विकेट मिला है। नीचे दोस्तों आपको गिफ्ट्स देखेगी, इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है और इनका रिसेंट फॉर्म देखो डोमेस्टिक में तो कुछ मैच में इन्होंने विकेट लिया है, कुछ मैच में दोस्तों ये विकेट लेस गई थी। फिर नीचे आपको डेनियल गोर्जी दिखेगी, इन्हें दोस्तों आप ड्रॉप करके चलना, इनका मेनली उत-, उतना खास मुझे परफॉर्मेंस नहीं लगा है। डोमेस्टिक का दोस्तों ये मैंने आपको स्टैट्स प्रोवाइड किया, यदि आप ट्राई करना चाहते हो तो ग्रैंड लीग में कर सकते हो। फिर नीचे आपको दोस्तों दो बेहतरीन आपको बॉलर दिखेगी, फेरेंट और नीचे दोस्तों इस्लाम। इस्लाम दोस्तों साउथ अफ्रीका की खिलाड़ी है, फेरेंट दोस्तों इंग्लैंड की खिलाड़ी है, लेफ्ट आर्म बॉलर है, विकेट टेकर दोस्तों बॉलर है। पिछले साल इन्होंने बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस किया था the hundred में, तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। और इस्लामिक दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो स्मॉल लीग में तो इन्हें ड्रॉप मत करना। ग्रैंड लीग में दोस्तों आप कोई कॉम्बिनेशन में इस्लामिक को ड्रॉप करना चाहते हो तो कर सकते हो। साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको कुछ बेंच के प्लेयर भी बता दे रहा हूँ, इनमें से कोई भी खेलता है तो दोस्तों आप स्टैट्स देख लेना और फाइनल कर लेना इन्हें अपने टीम में रखना है कि नहीं रखना है। नहीं तो दोस्तों आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना, टेलीग्राम चैनल का लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं नॉर्दर्न सुपर चार्जर का आज क्या playing 11 होगा और साथ ही साथ दोस्तों इनके प्लेयर का भी कैसा रिसेंट परफॉर्मेंस रहा है। दोस्तों ये सभी कुछ दोस्तों अब हम लोग डिस्कस करेंगे। ओपनिंग में दोस्तों आपको एलेक्स हेली दिखेगी, ऑस्ट्रेलिया की बहुत ही बेहतरीन विकेट कीपर, लेकिन दोस्तों इनका रिसेंट परफॉर्मेंस देखो तो बहुत ही खराब रहा है। सात रन, चौदह रन, चार रन, बहुत ही खराब दोस्तों इन्होंने कॉमनवेल्थ में परफॉर्मेंस किया है। बट दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में इनसे बेहतर आपको स्मॉल लीग में कोई पिक नहीं मिलेगा, तो आप इनको रख लेना। फिर नीचे आपको जेमिया रॉड्रिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी अच्छा है। कॉमनवेल्थ गेम में दोस्तों उन्होंने अच्छी बल्लेबाजी की, आप देख सकते हो तैंतीस रन, चौवालीस रन, छप्पन रन, बहुत ही अच्छी बैट्समैन है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, यदि दोस्तों इनका playing 11 में टॉप ऑर्डर में नाम आता है तभी आप इन्हें ट्राई करना, यदि दोस्तों इनका बैटिंग ऑर्डर नीचे होता है तो आप ड्रॉप कर देना, क्योंकि दोस्तों ये उतनी बड़ी हीटर नहीं है। ये दोस्तों क्लासिक खिलाड़ी है, एक रन दो रन बहुत ही अच्छी लेती है, गैप में दोस्तों बॉल बहुत अच्छा डालती है। बट यदि आप इन्हें बोलो कि पाँच बॉल में आपको बीस रन मारना है तो दोस्तों इनसे नहीं होगा, तो ये बात का दोस्तों ध्यान रखना, यदि इनका बैटिंग ऑर्डर नीचे हो तो ड्रॉप कर देना। ओबलेट दोस्तों बहुत ही शानदार खिलाड़ी है, अफ्रीका की दोस्तों ये ओपनर है, लेकिन देखो इस मैच में ये ओपनिंग करती है कि नहीं, ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर नीचे दोस्तों इस टीम की बहुत ही शानदार ऑलराउंडर ग्राम बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में चल रही है दोस्तों इस ईयर। आप रिसेंट परफॉर्मेंस इनका डोमेस्टिक में देखो, तेईस रन दो विकेट, चौंतीस रन एक विकेट, तेरह रन तीन विकेट, बाईस रन दो विकेट, बहुत ही शानदार ऑप्शन है दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में। आप दोस्तों दोनों में इन्हें ट्राई कर सकते हो। फिर नीचे दोस्तों आपको एर्मिटेज दिखेगी, इन्हें दोस्तों आप सिर्फ और सिर्फ जीएल में ट्राई करना। इनका डोमेस्टिक का परफॉर्मेंस देख सकते हो, कोई मैच में चलती है, कोई मैच में दोस्तों ये फ्लॉप रहती है। और दोस्तों बहुत मैच में मैंने इनको देखा है कि बॉलिंग भी बहुत कम डालती है, तो ये चीज़ को ध्यान में रख के कॉम्बिनेशन बनाना इन पर। आप जीएल में ट्राई कर लेना, क्योंकि देखो एक मैच में इन्होंने दोस्तों अड़तालीस रन स्कोर किया और उससे पहले वाले मैच में तीस रन स्कोर करके चार विकेट लिए, तो आप जीएल में ट्राई कर सकते हो। नीचे दोस्तों स्मॉल लीग की one of the best pick आपको मिल रही है Davidson. Head to head record भी बहुत ही शानदार रहा था दोस्तों, पिछले साल इन्होंने फोर्टी प्लस स्कोर किए थे और दो विकेट लिए थे सेम उसी मैच में। और इनका रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी अच्छा है, उनतीस रन एक विकेट, चार रन एक विकेट, पैंतीस run zero wicket. International cricket दोस्तों खेल चुकी है और काफ़ी दोस्तों बहुत ही शानदार बॉलिंग किया है, तो आप इन्हें ट्राई जरूर करना अपने टीम में। फिर नीचे दोस्तों आपको स्मिथ दिखेगी, बहुत ही शानदार खिलाड़ी है दोस्तों, विकेट टेकर बॉलर है, स्पिनर है दोस्तों। यदि दोस्तों आप अपने टीम में कोई भी स्पिनर को ट्राई करना हो तो आप स्मिथ को दोस्तों कर सकते हो। नीचे आपको लिंगस्टन दिखेगी, इन्हें दोस्तों आप जीएल में ट्राई करना हो तो करना, नहीं तो आप ड्रॉप करके चल सकते हो। रिसेंट फॉर्म दोस्तों इनका डोमेस्टिक में काफ़ी अच्छा रहा है, आप देख सकते हो दो विकेट, छियालीस रन स्कोर करके दो विकेट, ग्यारह रन स्कोर करके दो विकेट। बैटिंग से दोस्तों इनसे ज़्यादा उम्मीद मत रखना, लेकिन बॉलर काफ़ी अच्छी है। फिर नीचे दोस्तों आपको कैलिया मोड़ी दिखेगी, इन्होंने पिछले साल भी खेला था और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया था और बैटिंग भी दोस्तों ये कर लेती है। आप देख सकते हो चौंतीस रन स्कोर करके दो विकेट, दो रन स्कोर करके दो विकेट, तीन विकेट, फिर चौदह रन स्कोर की, फिफ्टी सेवन रन स्कोर की, काफ़ी अच्छी खिलाड़ी है। और इन्हें आप मुझसे पूछो तो मैं इन्हें मिनी जीएल में ट्राई करूंगा, स्मॉल लीग में, क्योंकि मुझे मालूम है सामने वाले के टीम में नहीं होंगे, तो मिनी जीएल में ज़्यादा सही रहेगा दोस्तों इन पे रिस्क लेना। लास्ट दो पिक में दोस्तों आप रसेल को ड्रॉप करके चलना और लिबी को दोस्तों आप जरूर ट्राई करना है, small league, grand league, mini GL सभी में आप कर सकते हो। बहुत ही अच्छी बॉलर है और इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड भी बहुत ही शानदार है। और इनका आप रिसेंट फॉर्म देखो, दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, पाँच विकेट, बहुत ही अच्छी फॉर्म में चल रही है, तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। और नीचे दोस्तों इस टीम का आपको कुछ बेंच प्लेयर मिल रहा है, इनमें से कोई भी खेलता है दोस्तों आप इनका स्टैट्स देख सकते हो और, और आप इन्हें फाइनल कर लेना कि इन्हें अपने टीम में ट्राई करना है या नहीं करना है। अब दोस्तों हम लोग चलते हैं आज के मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। दोस्तों पूरे स्टैट्स के लिए एक लाइक कर देना यार, बहुत मेहनत करते हैं हम लोग आपके लिए, तो दोस्तों आपके लाइक हम लोग को काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है, तो एक लाइक जरूर कर देना। और दोस्तों ध्यान रखना, जो भी मैं आपको कॉम्बिनेशन बताऊंगा, जो आप कॉन्टेस्ट खेल रहे हो उसी के आधार पर लगाना, ये नहीं करना कि आप ग्रैंड लीग का कॉन्टेस्ट स्मॉल लीग में लगा लेना। तो ध्यान से दोस्तों आप कॉम्बिनेशन को ध्यान से समझने का कोशिश करना। चलिए दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं अपने चार कॉम्बिनेशन के बारे में। दोस्तों टीम नंबर वन और team number two small league में सिर्फ और सिर्फ ट्राई करना और ग्रैंड लीग में भी कर सकते हो, लेकिन दोस्तों टीम नंबर थ्री और टीम नंबर फोर को सिर्फ और सिर्फ आप मिनी जीएल और ग्रैंड लीग में करना है, हेड टू हेड वाले कॉन्टेस्ट में मत कर देना, नहीं तो दोस्तों आपका लॉस हो जाएगा, ये बात का ध्यान रखना।
टीम नंबर वन में दोस्तों आप देख सकते हो मैंने सिलेक्शन परसेंटेज को ध्यान में रख के टीम बनाया है, लेकिन दोस्तों मैं दो तीन ऐसे प्लेयर को रखा है अपने टीम में जिनका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत कम है, लेकिन दोस्तों उनका रिकॉर्ड बहुत शानदार है। जैसे एग्जाम्पल में आप देख सकते हो ए डेविनसन बहुत ही शानदार खिलाड़ी है, इनका मैंने स्टैट्स आपको बताया, रिसेंट फॉर्म बहुत ही अच्छा चल रहा है। हेड टू हेड रिकॉर्ड में दोस्तों इन्होंने चालीस रन स्कोर करके दो विकेट लिए थे, इसलिए इंपॉर्टेंट पिक है, इसलिए दोस्तों मैंने इन्हें वाइस कैप्टन भी बनाया है। आप इन्हें दोस्तों नहीं वाइस कैप्टन बनाना चाहते हो तो टीम में जरूर ट्राई कर लेना। और दोस्तों एक और चीज़ इस टीम में चेंज कर सकते हो, यदि दोस्तों जमीमा रॉड्रिग्स की बैटिंग बहुत ज़्यादा नीचे दिखाता है तो आप इनको ड्रॉप करके यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन से एच ग्राम को अपने टीम में रख लेना। बॉलिंग सेक्शन से देखो तो मैंने एक ऐसे प्लेयर को लिया है जिनका सिलेक्शन परसेंटेज आपको थोड़ा सा कम दिखेगा, एम बिवलियर्स बहुत ही अच्छी खिलाड़ी है, head to head last match में दोस्तों इन्होंने दो विकेट लिया था और रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी अच्छा है, तो आप इनके साथ जा सकते हो। दोस्तों ये मेरा फर्स्ट कॉम्बिनेशन है, आप इस कॉम्बिनेशन के साथ जाना चाहते हो तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अब हम लोग बात करते हैं अपने नेक्स्ट टीम नंबर टू के बारे में। दोस्तों टीम नंबर टू में मैंने क्या चेंज किया है दोस्तों, आपको एक सिर्फ और सिर्फ एक चेंज दिखेगा बॉलिंग सेक्शन से। दोस्तों मैंने बॉलिंग सेक्शन से इस वाले टीम में लिबी को ट्राई किया, बहुत ही अच्छी बॉलर है दोस्तों, विकेट टेकर बॉलर है, इसलिए मैं इनके साथ जा रहा हूँ। और दोस्तों एक और चीज़ आपको इस टीम में देखने को मिलेगा कि मैंने दोस्तों इस टीम में फिर से एच ग्राम को ट्राई नहीं किया है। दोस्तों मैं एच ग्राम को सभी कॉम्बिनेशन में ट्राई करूँगा, बस दोस्तों मैं टॉस का वेट कर रहा हूँ। टॉस में दोस्तों जहाँ मुझे दिखता है कि जेमिमा रॉड्रिग्स का बैटिंग ऑर्डर नीचे है या उल्ब्रेट का भी दोस्तों बैटिंग ऑर्डर नीचे होगा, मैं तुरंत दोस्तों एच ग्राम को सभी कॉम्बिनेशन में ट्राई करूंगा। तो दोस्तों फाइनल कॉम्बिनेशन आप टेलीग्राम पर से ही लेना, क्योंकि टॉस बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसी को ध्यान में रख के हम लोग को कॉम्बिनेशन बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये दोस्तों मैं अभी आपको बस डेमो टीम दिखा रहा हूँ जिससे आप लोग को आसानी हो सके कैसे आप टीम बना सकते हो, कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट है, ये जानना जरूरी है दोस्तों इस मैच में। फिर दोस्तों बात करें टीम नंबर थ्री, तो दोस्तों इसको मैंने ग्रैंड लीग पे फोकस करके बनाया है। इसमें दोस्तों देखो तो मैंने ऐसे प्लेयर को ट्राई किया जिनका रिसेंट फॉर्म बहुत ही शानदार दिख रहा है, जैसे एच ग्राम बहुत ही शानदार रिसेंट फॉर्म है। फिर नीचे दोस्तों इस वाले टीम में मैंने अर्मिटेज को भी ट्राई किया, बहुत ही अच्छी खिलाड़ी है, आप इन्हें ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग मिनी जीएल में, बहुत कम इनका सिलेक्शन परसेंटेज है और यदि दोस्तों दस से बीस रन स्कोर कर देती है और एक दो विकेट ले लेती है, और दोस्तों ये कर रही है डोमेस्टिक में इनका बहुत ही शानदार मुझे रिकॉर्ड दिखा है, तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन से दोस्तों मैंने जी गिब्स को रखा है, जिन्होंने दोस्तों last head to head match में दो विकेट लिए थे, तो ग्रैंड लीग का टीम है, आप इसे मिनी जेल में भी ट्राई कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कैप्टन वाइस कैप्टन दोस्तों आप चेंज करना हो तो क्रेस्पी को आप नहीं करना चाहते हो वाइस कैप्टन, तो आप एच ग्राम को कर सकते हो। यदि दोस्तों ये बात का ध्यान रखना, ओवेल की टीम फर्स्ट बॉलिंग कराती है तब, यदि दोस्तों ओवेल की टीम सेकंड बॉलिंग कराती है तो दोस्तों आप सेम टीम के साथ जा सकते हो, ये बात का ध्यान रखना। अब अब दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं आज के आखिरी कॉम्बिनेशन के बारे में। दोस्तों आप सभी टीम का स्क्रीनशॉट आशा करता हूं आप लोग ले रहे होंगे, कोशिश करना समझने का, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ यही कॉन्टेस्ट आपको लगाना है, यही टीम लगाना है, मैं टीम हमेशा आपको बोल रहा हूँ टॉस के बाद जो भी मैं प्रोवाइड करूँ उसी के साथ कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है। ये दोस्तों मैं आपको डेमो टीम प्रोवाइड कर रहा हूँ जिससे आप सीख सकते हो कि इस मैच में आप कैसे टीम लगाओगे।
दोस्तों ये वाला लास्ट ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन में देखो तो इसमें मैंने एस ग्राम को वाइस कैप्टन किया जैसा मैंने आपको ऊपर बताया। लेकिन दोस्तों इस वाले टीम में दोस्तों मैंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट खिलाड़ी को अपने टीम में रखा है, जिनका दोस्तों नाम है जे जुन। बहुत ही अच्छी खिलाड़ी है, सिलेक्शन परसेंटेज बहुत कम है, लेकिन दोस्तों इनका रिसेंट फॉर्म और डोमेस्टिक में दोस्तों इन्होंने कमाल का बैटिंग किया है। इसलिए दोस्तों मैं इन पर एक कॉम्बिनेशन बनाना चाहता हूँ, लेकिन मुझे जैसा लग रहा है आज के मैच में ये खेलेगी नहीं। नहीं खेलती है तो कोई नहीं, ये कॉम्बिनेशन हम लोग का ऐसे भी ड्रॉप हो जाएगा। यदि खेलती है तो आप कैसे कॉम्बिनेशन बना सकते हो, तो दोस्तों ये टीम आपका एक जस्ट एग्जाम्पल है। और दोस्तों बता दूं मैं आपके साथ और कॉम्बिनेशन शेयर करने वाला था, लेकिन यार वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो चुका है, इसलिए दोस्तों मैं अब वीडियो को एंड करता हूं। और जो भी एक्स्ट्रा कॉम्बिनेशन रहेगा दोस्तों वो मैं आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा टॉस के बाद, तो आप लोग टेलीग्राम के साथ जुड़ जाना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अभी तक दोस्तों आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करना, और सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा देना, जिससे दोस्तों आपको काफ़ी आसानी हो दो सौ रुपया गिव अवे में जीतने का। तो कोशिश जरूर करना जीतने का। फिर मिलते हैं दोस्तों आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.